Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में न्यू रिक्रूटमेंट की डिस्कस करने वाले हैं, जो कि वैकेंसीज आउट की गई है बीईएल से, यानी कि भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड की तरफ से बहुत बड़ी वैकेंसीज निकाली गई है। जी हाँ दोस्तों, परमानेंट जॉब्स की भर्ती है। जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं जरूर अप्लाई कीजिएगा। That is great opportunity. यहाँ से आपने अक्सर सुना होगा कि अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी निकल रही है या फिर एग्जीक्यूटिव की निकलती है। ये वैकेंसी भी एग्जीक्यूटिव की है, बट यहाँ पर आईटीआई एंड डिप्लोमा वालों के लिए ग्रेट अपॉर्चुनिटी है। तो चलिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन वाइज चर्चा करने वाले हैं, कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए, eligibility condition, selection process, application process वगैरह क्या होने वाली है। Let start now. इससे पहले मैं बता दूं, चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट आपको बराबर मिलती रहे। तो गाइस, ये रही official notification. Bharat electronic limited ministry of defence से लीड करती है। एक नवरत्ना कंपनी में लिस्टेड है ये पीएसयू की, तो एक बहुत बड़ी नवरत्ना कंपनी है। चलिए यहाँ पर मैं पोस्ट डिस्कस करने वाला हूँ। दो तरह की पोस्टें आउट की गई है, इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनी ईएटी और टेक्नीशियन सी की पोस्ट है, जहां पर इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनी में डिप्लोमा चाहिए और टेक्नीशियन सी में आईटीआई पास आउट चाहिए। अब इसमें वैकेंसीज कितनी है ट्रेड वाइज यहाँ पर ज़रूर देख लें। इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनी में थ्री ईयर की diploma engineering from recognised institution द्वारा पास आउट होनी चाहिए, जिसमें से ब्रांचेस की मैं बात करूँ तो सबसे ज़्यादा भर्ती यहाँ पर मैकेनिकल के लिए निकाली गई है। मैकेनिकल की ही सबसे ज़्यादा वैकेंसीज निकलती है थर्टी थ्री। इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन के लिए सेवनटीन है और इलेक्ट्रिकल के लिए सिक्सटीन है। Then यहाँ पर मैं बात करूँ कि इसमें कैटेगरी वाइज, तो कैटेगरी वाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरल के लिए ट्वेंटी सिक्स है, ईडब्ल्यूएस के लिए सात है, ओबीसी की अठारह है, एससी की दस है, एसटी की पाँच है। और ग्रेड वाइज जो आपकी रहने वाली है salary W G grade C P six के अनुसार पे स्केल आपका होगा चौबीस हज़ार पाँच से चौबीस हज़ार पाँच सौ से लेकर नब्बे हज़ार के बीच में अप्रॉक्सीमेटली जो अलाउंस आपको मिलती है सब लगा के C T C six point seven lakh का हो जाता है पर साल। तो ये आपकी सैलरी रही और सी टी सी आप समझ में आ चुका होगा डिप्लोमा वालों को क्या क्या है। नेक्स्ट आप पोस्ट डिस्कस करते हैं टेक्नीशियन सी में, जहां पर S L C plus I T I plus one year की अप्रेंटिसशिप, यानी कि टेंथ पास I T I और एक साल की अप्रेंटिसशिप, अन्यथा आपने कर रखी है S L C plus three year की नेशनल अप्रेंटिसशिप, यानी कि tenth pass plus three year की एन ए सी सर्टिफिकेट है, आप इस फॉर्म को फिल करने के लिए एलिजिबल हैं। ब्रांचेस यहाँ ट्रेड में बात करूँ, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए छः वैकेंसी, फिटर की ग्यारह है, इलेक्ट्रिकल की चार है। इलेक्ट्रिकल में इलेक्ट्रिशियन और आपका वायरमैन दोनों अप्लाई कर सकते हैं। माइलर की वैकेंसी दो है, इलेक्ट्रोप्राटर की दो वैकेंसीज निकाली गई है, यानी कि वैकेंसी सबसे ज़्यादा फिटर में है, सबसे ज़्यादा नहीं लेकिन सबसे इन लोगों से कंपेयर टू ज़्यादा ही है। जहां पर जनरल के लिए नौ है, ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच है, छः आपकी ओबीसी के लिए, तीन एससी और एसटी के लिए दो। इसमें जो आपको पे स्केल होने वाला है डब्ल्यू जी फोर में होगी, सी पी फाइव मिलने वाला है, पे स्केल इक्कीस हज़ार पाँच।
सौ से लेकर बेरासी हज़ार के बीच में आपकी सैलरी होगी। That is अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अच्छी खासी सैलरी भी मिल रही है। लगभग छः लाख अप्रॉक्सीमेटली आपकी सैलरी यहाँ पर हो जाएगी पर ईयर के हिसाब से। लेकिन क्या क्या योग्यता होनी चाहिए जरा सा ध्यान आपको मैं बता दूँ। थ्री ईयर के डिप्लोमा रिलेवेंट ब्रांचेस में और टेक्नीशियन सी में tenth plus I T I one year experience, tenth plus I T I plus N S C या फिर आपका S L C plus three year के एन एस सी। तो याद रखना, जब भी बेल में भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड में अप्रेंटिसशिप निकले ज़रूर अप्लाई करो, क्योंकि देख सकते हैं कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ बेल से निकाली जाती है एक अच्छी सैलरी वाले। आप जो भी अप्रेंटिसशिप किया होगा उसमें अप्लाई करेगा तो ज़्यादा कंपटीशन उन्हें झेलना भी नहीं होगा और अच्छी खासी जॉब वो आसानी से पा सकता है। यहाँ पर इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनिंग जो डिप्लोमा वालों की सबसे पहले सिक्स मंथ की आपकी ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग में आपको दस हज़ार पर मंथ स्टाइपेंड दी जाएगी, उसके बाद आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट होगी, then आपको फाइनल रेगुलर जॉब दे दिया जाएगा। नेशनलिटी यहाँ पर बात करें तो इंडिया के ऑल स्टूडेंट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और एज की मैं बात करूँ तो आपकी जो एज होगी ई ए टी के लिए अठारह से अट्ठाईस, टेक्नीशियन सी के लिए भी वही है। रिलैक्सेशन मिलने वाली है एस टी एस सी वालों को फाइव एंड ओ बी सी वालों को थ्री इयर्स का, पी डब्ल्यू डी वाले हैं टेन ईयर की आप या फिर उससे कैटेगरी वाइज अधिक छूट आप ले सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस में बता चुका हूँ पहले भी क्या होनी चाहिए, final marksheet, valid marksheet और जितने भी आपके सर्टिफिकेट है वो आ जानी चाहिए अब तक। यहाँ पर मिनिमम परसेंटेज ऑफ मार्क्स का क्राइटेरिया रखा गया है। अप्रॉक्सीमेटली ई वालों के लिए, डिप्लोमा वालों के लिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स होनी चाहिए, अदरवाइज जितने भी S T S C P W D हैं fifty percent. Same criteria follow technician C for I T I वालों के लिए होती है। Registration in Karnataka employment exchange is mandatory. तो कर्नाटका स्टेट में देखिए रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में, तो कर लेना आराम से बीस अप्रैल दो हज़ार बाईस से पहले ही ये सब कर लेना। तो चीज़ है ध्यान रखना, उससे पहले एक्सपायर नहीं होनी चाहिए। Method of selection part one और पार्ट टू यहाँ पर बताया गया, जिसमें कि आपकी जनरल यहाँ पर जो आपका रिटर्न टेस्ट होगा डेढ़ सौ मार्क्स का आपका एग्जाम्स होने वाला है। जनरल एप्टीट्यूड होगा पार्ट वन में फिफ्टी मार्क्स होने वाला है। Comprehensive general mental ability test होगा, aptitude and logical reasoning, analytical comprehensive ability, basic numeracy यहाँ पे रहने वाला है, जिसमें data interpretation, skill test and general knowledge से पूछा जाएगा। टेक्निकल एप्टीट्यूड में सौ मार्क्स होगा, जो आपका ट्रेड एंड ब्रांचेस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाना है, हंड्रेड मार्क्स का। समझ में आ चुका हो डेढ़ सौ क्वेश्चन किस टाइप की होगी, जो भी आपकी ट्रेड है उसके डिसिप्लिन में। जहाँ पर पासिंग क्राइटेरिया थर्टी फाइव परसेंट रखी गई है part one and part two separate, thirty percent यहाँ पे एस टी एस सी वालों को रखी गई है पार्ट वन और पार्ट टू सेपरेटली। अब जो भी कैंडिडेट इसमें पास आउट करते हैं उसको ट्रेनिंग दी जाएगी ई ए टी वालों के लिए, और यहाँ पे बेसिक भी आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा। काफ़ी सारे अलाउंस मिलती है, आप देख सकते हैं ग्रुप इंश्योरेंस, पी एफ, पेंशन वगैरह सारी सुविधा मिलेगी। एप्लीकेशन आपको फ़ी यहाँ पर ध्यान रखना है, application fee general OBC EWS वालों के लिए जो एप्लीकेशन फ़ी लगेगा दो सौ पचास रुपये प्लस एटीन परसेंट जी लगने वाला है। एंड जितने भी S T S C P W D या फिर एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं उसके लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगा, अदरवाइज फीमेल कैंडिडेट का एप्लीकेशन फ़ी लगेगा जो कैटेगरी वाइज में, ठीक है, जो कि ऑनलाइन ही आपको पेमेंट करनी होगी एस बी आई कलेक्ट द्वारा।
एस बी आई कलेक्ट की यहाँ पर इंट्रोडक्शन टोटली देख दी गई है। इसमें कुछ भी डाउट होता है आप बेझिझक मुझसे कमेंट कर सकते हैं, आपकी टोटली हेल्प की जाएगी। इसकी जो फॉर्म है गाइस यहाँ पर स्टार्ट होने वाली है। Candidate who meet above requirement fill application form using online link provided BEL website, online form link open apply तीन बजे, यानी कि अभी मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ चार बज के सोलह मिनट में, यानी कि लिंक एक्टिवेट हो चुकी है। चार अप्रैल छः अप्रैल 2022 से इसका जो फॉर्म है आप फिल कर सकते हैं आराम से। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट किसी किसी का लगेगा अगर कोई आप जॉब कर रहे हैं कहीं पर तो। बाकी इतनी बड़ी इंस्ट्रक्शंस लिस्ट है, आप इसे फिल कर सकते हैं। मैं बता चुका हूँ मैंडेटरी है employment exchange of Karnataka state, आराम से कर लेना। लास्ट डेट इसका 20 अप्रैल तक है फॉर्म फिल करने का, तो आराम से आपका 14 डेज़ का समय आपको मिला है अप्लाई करने का, हड़बड़ाना नहीं। अगर आपको लगता है मैं इसकी फॉर्म वाली वीडियो बना दूं तो एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना कितने कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं फॉर्म की वीडियोस के लिए। डिप्लोमा के लिए कोई भी एनएससी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, IT वालों के लिए एनएससी की ज़रूरत है। ओके, तो होपफुली सारी डिटेल्स आपको समझ में आ चुका होगा। फिर भी कहीं पर भी कुछ भी डाउट लगे आपको कि ये चीज़ में प्रॉब्लम्स हो रही है तो आप बेझिझक मुझसे कमेंट कर सकते हैं, आपकी टोटली हेल्प एंड रिप्लाई की जाएगी। मैं थोड़ा ऑफिशियल वेबसाइट से आपको बता देता हूँ। देखिए इसकी फॉर्म ऊपर में ही दिखाई देगी, एडवर्टाइजमेंट इंग्लिश और कन्नड़ में देख सकते हैं। उसके बाद जो एप्लीकेशन फ़ी है इस लिंक पे क्लिक करोगे एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट होगा। कुछ सर्टिफिकेट की फॉर्मेट आप देखना चाहते हैं जहां पर यहाँ पे आपको सब मिल जाएगी। Then आपको एस बी आई कलेक्ट से पेमेंट करना है तो ये आपको मिल जाएगी। तो देखिए गाइस यहीं पर लिंक आपको मिलेगी, आ, ये लिंक है, link to apply post, sorry link to apply post आप देख सकते हैं छः अप्रैल तीन बजे तक। तो यही लिंक एक्टिवेट ओपन होगी, बट क्या है अभी तक इसकी लिंक जो है ओपन नहीं हुआ है, तीन बजे बोल के है, अभी चार बीस हो रहा है। तो मैं डायरेक्टली इसका लिंक दे रहा हूँ, यहाँ पर लिंक को जैसे ही क्लिक करोगे ना एक लिंक एक्टिवेट होगी, तो आप डायरेक्टली इसका जो फॉर्म आप फिल कर पाओगे। उसके बाद इसमें से कोई भी इशू होगी आप बेझिझक कमेंट कर सकते हैं उसके बाद, ठीक है, हो जाएगी एक्टिवेट, थोड़ा सा टाइम लगता है। होपफुली यही डिटेल्स रही, कैसी लगी जरूर बताएगा, यूजफुल लगी हो please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।